ऑल राइट, कैसे हैं आप लोग? अभी दो दिन पहले मैंने आपको Realme Oppo के ऑफिशियल डीलर के ऊपर एक वीडियो दिया और उस वीडियो के ऊपर आप सबका रिस्पांस काफी अच्छा रहा। तो उम्मीद है इस वीडियो के ऊपर आप लोग अपना प्यार उसी तरीके से दिखाओगे। आज इस वीडियो में हम लोग Realme Oppo के ऑफिशियल System Launcher के नए अपडेट के बारे में बात करेंगे और इस अपडेट में जो System Launcher का वर्जन है वो तो पुराने जैसा ही रहेगा सेम, लेकिन जो नए फीचर है वो एक्टिवेट हो चुके हैं। लेकिन आप लोग इन फीचर को अपने फोन में कैसे एक्टिवेट कर सकते हो एंड कौन सा System Launcher का वर्जन आपको इंस्टॉल करना है अपने फोन में, कौन में नहीं करना, तो ये सब चीजें आपको बताने वाला हूं। कुछ चीजें ठीक हुई हैं, कुछ चीजें खराब भी हुई हैं एंड जो नए फीचर हैं वो भी Realme ने एक्टिवेट कर दिया है। एंड वो नए फीचर कौन कौन से हैं ये पूरी लिस्ट आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक वॉच करो, चैनल को भी सब्सक्राइब करो, वीडियो को भी लाइक करो। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो बात की जाए फीचर्स के बारे में, बट उससे पहले ये देख लो कि System Launcher को डाउनलोड कैसे करना है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सिंपली आप लोगों ने जाना है Realme System Apps Update इस Telegram Channel के ऊपर एंड यहां पर आप लोगों को फाइल सेक्शन के अंदर जो System Launcher APK है वो देखने को मिल जाएगी। एंड System Launcher के वर्जन की बात करें अपडेट करने के बाद उसको अगर आपने चेक करना है तो आपने अपने फोन की सेटिंग के अंदर जाना है एंड जो ऐप का सेक्शन है इसको फाइंड करो एंड यहां पर ऐप मैनेजमेंट में जाओ। थोड़ा सा टाइम लगेगा, सर्च बटन के ऊपर क्लिक करके आपने यहां पर लिखना है सिस्टम। इतना लिखने के बाद अगर आप लोग System Launcher लिखोगे तो आप लोगों को एक एपीके देखने को मिल जाएगी। इसके ऊपर क्लिक करोगे तो वर्जन आप लोगों को 13.1.01 देखने को मिलता है। एंड ये System Launcher सिर्फ Android 13 and Realme UI 4.0 ColorOS 13 में ही काम करेगा। बाकी अगर आपने इसको अनइंस्टॉल करना है तो यहां पर आने के बाद ऊपर थ्री बटन के ऊपर क्लिक करके इस अपडेट को आप लोग यहां से अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। तो अब बात की जाए सबसे पहले फीचर के बारे में, System Launcher के इस नए अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद सबसे पहला फीचर आपको होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन सेक्शन में मिलेगा। जैसे आप लोग होम स्क्रीन को पिंच करोगे नीचे आप लोगों की जितनी भी रो है वॉलपेपर, आइकन, विजेट के, इनके जो आप लोगों को आइकन्स देखने को मिलते हैं इनको अपडेट कर दिया है। पहले की बात करें तो पहले मैं आपको बता देता हूं कुछ इस तरीके के आपको देखने को मिलते थे। मेरा पुराना फोन है, इसमें मैंने System Launcher इंस्टॉल नहीं किया है। पहले आप लोगों को कुछ इस तरीके के देखने को मिलते थे, लेकिन अपडेट करने के बाद कुछ इस तरीके के आपको देखने को मिलेंगे। आपको इनमें से कौन सा पसंद है, ये अपडेट करने के बाद का है एंड ये अपडेट करने से पहले, तो मुझे तो भाई ये काफी पसंद आए। एंड बार में आप लोगों को पूरे आइकन्स देखने को मिलते हैं, देखने में भी अच्छे लगते हैं। एंड आइकन सेक्शन के अंदर आप लोगों को जो मैच वॉलपेपर कलर का फीचर मिलता था कस्टम सेक्शन में, इसका भी नाम चेंज कर दिया है। एंड जो और ऐप्स हैं थर्ड पार्टी ऐप्स वो भी अब सपोर्ट कर रही हैं। जैसे आप लोग इस फीचर को एनेबल करोगे एंड अप्लाई करोगे उसके बाद आपके जितने भी ये आइकन पैक्स हैं भाई पूरे के पूरे आप लोगों को अब जो Material Icon में देखने को मिल जाएंगे। बस कुछ ही बचे हैं जो सपोर्ट नहीं करते, वो भी नेक्स्ट अपडेट में आ जाएगा। एंड जब नेक्स्ट अपडेट में ये स्टेबल में आ जाएगा तो आइकन सेक्शन में जो यहां पर बीटा लिखा है ये आपको देखने को नहीं मिलेगा। सेकंड फीचर में Realme ने System Launcher का जो सबसे बड़ा बग था एड्स का, उसको फिक्स कर दिया है। अब अगर आप लोग सेटिंग में चलोगे एंड होम स्क्रीन लॉकिंग का जो सेक्शन है इसको अगर आप लोग ओपन करके जो होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन के फीचर है होम स्क्रीन मोड्स में, इनको ओपन करोगे तो अब ड्रॉर मोड के अंदर कोई भी पर्सनलाइजेशन का फीचर है वो आपको देखने को नहीं मिलता। स्टैंडर्ड मोड के अंदर भी अब कोई फीचर देखने को नहीं मिलता। ड्रॉर मोड में पहले आप लोगों को काफी सारे फीचर्स मिलते थे, मैं आपको बता देता हूं कौन कौन से फीचर्स थे। ये मेरा दूसरा फोन है एंड इसके ड्रॉर मोड में अगर आप लोग चलोगे तो यहां पर आप लोगों को ऐप ड्रॉर की सेटिंग मिलती थी। इसके अंदर भाई कुछ personalise search, show app suggestion के ये फीचर देखने को मिलते थे एंड जो पर्सनलाइज सर्च है भाई इसमें आपको एड्स देखने को मिलती थी। लेकिन अब इस अपडेट में रियलमी ने इस फीचर को रिमूव कर दिया है एंड जो एड्स हैं अब वो भी आप लोगों को रियलमी यूआई में बहुत ही कम देखने को मिलेंगे। क्लीन एक्सपीरियंस जो है यूआई का वो आपको मिलेगा। अगले फीचर की बात करें तो ये फीचर आप लोगों को विजेट सेक्शन में मिलेगा। आप लोगों को रियलमी यूआई में जो थ्री डी विजेट्स हैं कुछ इस तरीके के, वो Realme UI 4.0 में देखने को मिलते थे। लेकिन System Launcher के इस नए अपडेट में एक नया विजेट रियलमी ने ऐड किया है। स्क्रीन को पिंच करो, प्लस आइकन के ऊपर आप लोग जैसे क्लिक करोगे यहां पर आप लोगों को कुछ इस तरीके के विजेट्स के जो सेक्शन है वो देखने को मिलते हैं। रिकॉर्डर का जो नया विजेट है वो अब आप लोगों को देखने को मिल गया। पहले ये विजेट आपको देखने को नहीं मिलता था, लेकिन System Launcher को अपडेट करने के बाद ये विजेट रियलमी ने ऐड कर दिया। सिंपली ऐसे आप लोग क्लिक करोगे कुछ इस तरीके का जो विजेट है वो आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर देखने को मिलेगा और यहीं से आप लोग रिकॉर्डिंग स्टार्ट भी कर सकते हो। रिकॉर्डिंग को आप लोग यहीं से पॉज भी कर पाओगे, उसको रोकना है या सेव करना है, ये सब कुछ आप लोग यहीं से कर पाओगे। और ये विजेट मुझे काफी इंटरेस्टिंग लगा और भी जितने ये विजेट्स है इनको भी रियलमी ने इस अपडेट में ऑप्टिमाइज किया एंड ये प्रॉपर तरीके से वर्क करते हैं। स्टेप ट्रैकर विजेट्स में भी आप लोगों को जो नए नए एनिमेशन है वो देखने को मिल गया। तो कुछ इस तरीके के विजेट्स रियलमी ने इस अपडेट में ऐड किए हैं। देखो इस System Launcher में आपको एक चीज खराब भी देखने को मिलेगी, वो रही कि इसमें आप लोगों को जो वन प्लस का क्लॉक विजेट है वो वर्किंग देखने को नहीं मिलेगा। मैं आपके सामने यहां पर इस विजेट को रिमूव करता हूं, ये रिमूव कर दिया एंड जो नया विजेट है इसको भी अप्लाई करता हूं विजेट सेक्शन में। तो यहां पर कोई भी वन प्लस का विजेट आपको देखने को नहीं मिलता। आप लोग देखिए नॉर्मल विजेट है एंड अगर मैं आप लोगों को अपनी क्लॉक एप्लीकेशन का वर्जन भी चेक करवाऊं तो ये रही क्लॉक एप्लीकेशन। इसके ऐप इन्फो में चलते हैं, अगर आप लोग वर्जन देखें तो 13.8.6 देखने को मिलता है जो कि लेटेस्ट है एंड वन प्लस के क्लॉक विजेट को सपोर्ट करता है। अगर आप लोग इसको किसी और फोन में ट्राई करते हो, लेकिन अगर आप लोग System Launcher को अपडेट कर लोगे उसके बाद ये आप लोगों को वर्किंग देखने को नहीं मिलेगा। तो ये चीज मुझे बहुत ही खराब लगी। बाकी इस अपडेट में app opening, app closing animation आपको काफी स्मूथ देखने को मिलेंगे, काफी फास्ट है एंड प्रॉपर तरीके से भाई टच भी वर्क कर दे, कोई भी टच डिले आपको देखने को नहीं मिलेगा। एंड अगर आपने ट्विटर के ऊपर फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लें, क्योंकि यहां पर काफी सारी न्यूज आपको देखने को मिलेगी। पर्सनली आप लोग मुझसे बात कर सकते हो। ट्विटर हैंडल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो आप लोग ट्विटर पर जाकर के TechDot23 सर्च करना, मेरी आईडी आपको मिल जाएगी, फॉलो कर लो एंड आप लोग मुझे पर्सनली मैसेज करके मेरे से पर्सनली बात भी कर सकते हो। लेकिन इस System Launcher के अंदर जो लैग एंड हैंग इशू था वो भी रियलमी ने फिक्स किया है एंड जो ऐप एनिमेशन थे वो पहले से इंप्रूव हुए हैं। सेटिंग के जो ओपन क्लोजिंग एनिमेशन थे ये भी आप लोगों को काफी स्मूथ देखने को मिलते हैं। तो कोई lag and hang issue, jitteriness का इशू आप लोगों को System Launcher के इस नए अपडेट में देखने को नहीं मिलेगा। कैमरा जो क्लिक फोटो क्लिक करने की शटर स्पीड थी ये भी भाई काफी अच्छी है, एकदम से आपका फोटो क्लिक हो जाए, कोई ऐसा लैग इशू आपको देखने को नहीं मिलेगा, जो मुझे काफी अच्छा लगा। फाइनली ये तो बात हो गई System Launcher के नए अपडेट के बारे में। इस अपडेट में आपको कौन कौन से नए फीचर्स देखने को मिलते हैं, कैसे इनको एक्टिवेट करना है, वर्जन क्या है System Launcher का, सब मैंने आपको बता दिया। क्या चीजें आपको इस System Launcher के नए अपडेट में खराब देखने को मिलेंगी सब बता दिया। अब System Launcher का मैनुअल लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, वहां जाकर के डाउनलोड कर लेना। एंड जितनी भी Realme Oppo OnePlus phones की ये सिस्टम ऐप्स हैं, इन सब के अपडेट के लिए आप लोग Realme system apps update इस Telegram Channel को ज्वाइन कर लें। यहाँ पर फाइल सेक्शन में सभी Realme Oppo OnePlus phones की जितनी भी सिस्टम ऐप्स की अपडेट है वो सबसे पहले देखने को मिलते हैं, तो आप लोग जाकर के अपडेट कर लो। एंड जितने भी ऐप्स हैं इनको अपडेट करके आप लोग नए नए फीचर को एनेबल कर सकते हो। और ये System Launcher भाई प्रॉपर तरीके से काम करता है, जाकर के अपडेट कर लेना। याद ध्यान रखना कि Android 13 में ही काम करेगा।